सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें लेटेस्ट video सबसे पहले पाने के लिए। दोस्तों Aadhar card update हुआ है या नहीं वो देखने के लिए सबसे पहले तो Aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है दोस्तों। यहाँ पर आपको माय आधार के ऊपर कर्सर रखना है अपना। उसके बाद राइट साइड पे अपडेट योर आधार का ऑप्शन है, ठीक उसके नीचे है चेक आधार update status, उसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखो चेक आधार स्टेटस, उसके नीचे एंटर enrollment आईडी, SRN और URN। तो दोस्तों online आपने अगर आधार अपडेट किया है तो आपको SRN नंबर मिलता है। अगर आपने आधार सेंटर पे करवाया है तो आपको URN नंबर मिलता है। तो हम यहाँ पर SRN नंबर से सर्च करेंगे। तो जब भी हमने online अपडेट किया था तभी हमें एक PDF मिला था। यहाँ पर देखो SRN number, service request number, तो उसके ठीक सामने जो नंबर है वो नंबर हमें कॉपी कर लेना है। और दोस्तों हमें फिर से पोर्टल पर चले जाना है और यहाँ पर वो नंबर हमें डाल देना है। नंबर डालने के बाद नीचे captcha शो हो रहा है, वो captcha भी हमें डाल देना है और सबमिट पे क्लिक करना है। तो नीचे दोस्तों आपको स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपका आधार का स्टेटस है वो शो होगा। देखो कंप्लीट यहाँ पर हो चुका है। नीचे एक डिस्क्रिप्शन भी लिखा हुआ है, your Aadhaar has been generated, while your Aadhaar is being printed and posted to you, please download e Aadhaar from U I D I dot G O V dot in. और देखो यहाँ पर ये लिखा हुआ आ रहा है कि आपका आधार है और जनरेट हो चुका है, अपडेट हो चुका है। यहाँ पर देखो कंप्लीट वाला ऑप्शन भी है और ब्लू हो चुका है, मतलब आधार कार्ड हमारा जनरेट हो चुका है। अब ये आपको पोस्ट के थ्रू भेजा जाएगा, तब तक आपको online आधार डाउनलोड कर लेना है अगर आपको रिक्वायर्ड है तो। तो online आधार हम ई आधार डाउनलोड कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको माय आधार वाले ऑप्शन पे ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर लॉगिन पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद एंटर आधार में आधार नंबर डालेंगे यहाँ पर और नीचे captcha डालेंगे। उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। रजिस्टर मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पर डालेंगे और लॉगिन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे लॉगिन करोगे तो यहाँ पर आधार आपका डाउनलोड का ऑप्शन भी मिलेगा। अगर आप यहाँ पर आइकॉन के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पर देखो आपको आधार कार्ड का प्रीव्यू भी शो होगा। देखो यहाँ पर जो चेंज हुआ है वो शो हो रहा है दोस्तों। अगर दूसरी तरफ देखना चाहो तो फ्लिप आधार करके आप बैक साइड भी देख सकते हो। तो दोस्तों अभी हमें आधार है वो डाउनलोड करना है, तो यहाँ पर ऑप्शन है डाउनलोड आधार, इसके ऊपर हमें क्लिक करना है। उसके बाद डाउनलोड पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको पासवर्ड डाल देना है। तो पासवर्ड क्या है दोस्तों, आपके जो फर्स्ट नेम के 4 लेटर और अपना बर्थ ईयर, ठीक है। तो ये पासवर्ड आपको यहाँ पर डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद नीचे हम ओके वाले बटन पे क्लिक करेंगे।
तो दोस्तों हमारा जो आधार कार्ड है वो ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको अपना जो ई आधार है वो डाउनलोड करने का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा। प्रिंट के ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर सेव एज पीडीएफ का ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना ई आधार डाउनलोड कर सकते हो, अपना स्टेटस देख सकते हो, चेंज हुआ है या नहीं अपना आधार कार्ड, वो भी यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। दोस्तों दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करना। Thank you so much for watching.